तो दोस्तो आज हम एक ऐसे legend के बारे में बात कर रहे हैं जिनका जनम 3 मार्च 1849 में हुआ था उन्होंने 14 साल की उमर में अपने पिता के काम में हाथ पटाना शुरू कर दिया जब उनके एक डिगरी कम्प्रीट हुई तब उनके प्रिंसिपल उनसे इंप्रेस होकर उनकी फीस वापस कर दी 9 साल के बिजनस एक्स्पिरेंस के बाद 21,000 से अपने पहले बिजनस को शुरू किया और 1898 में उन्होंने बैंगलूर में महिसूर के राजा महराजा नालवन्दी कृष्णा वेडियार को 371 एकड की जमीन डोनेट की और साथ में 5 लाग रुपे दिये बिल्डिंग के कंस्ट्रक्शन के लिए ताकि वहाँ इंडिया का नमबर वन इंट्रिजूट खड़ा हो सके जिससे साइंस की वर्ड में इंडिया पीछे ना रहे जी वो है जब फोरें के 5 शार होटल में ठहरने गए थे तब उन्होंने वहाँ पड़ा कि दोग्स एंडियार का नालवड तभी इंडिया में इन्ही के राज में इन्ही के सामने इंडिया का नमबर वन और सबसे पहला 5 सार होटल बनाऊंगा दोस्ते ये वो लेजिंड है जो बिटिस सरकार को कर्ज दिया करते थे ये वो लेजिंड है जिनकी टारीर स्वामी विवे का नंची किया करते थे उमीद करता हूँ अभी तक आप लोग ने डियस कर लिया हूँ अगर नहीं किया है तो मैं बताता हूँ He is the biggest philanthropist in the world None of other than the founder of Tata Group Shree Jamshedji Tata तो दोसर Shree Jamshedji Tata जी के लिए एक लाइक तो बनता है और कमेंट सेशन में जरूर बते है कि वीडियो कैसी लगी और आज की वीडियो को लाइक और शेयर कीजिए अपने family, teachers और friends के साथ और भी ऐसी वीडियो चाहिए तो हमारे पेज को follow कर लीजे मिलते अगली वीडियो में तब तक लिए नमश्कार